क्या आप ETF trading करके रेगुलर मंथली इनकम कमाना चाहते हैं? तो फिर निफ्टी बीज है ना। इस वीडियो में मैं आपको एक ऐसी best Nifty bees ETF swing trading strategy बताने वाला हूं जिसकी मदद से आप लॉन्ग टर्म में शानदार रिटर्न्स तो बना ही सकते हैं, साथ ही साथ में अगर चाहे तब रिस्क फ्री मंथली इनकम भी कमा सकते हैं। तो कौन नहीं चाहेगा कि लॉन्ग टर्म इन्वेस्टमेंट भी हो जाए और मंथली इनकम भी मिलती रहे। तो इस strategy को तीन पार्ट्स में बांटा गया है, जहां पर आप देख सकते हैं कि तीसरा स्टेप है इनकम जनरेशन। पर बिना ऊपर के दो स्टेप्स को जाने बगैर आप ये इनकम नहीं जनरेट कर सकते हैं। तो इस वीडियो को बिना स्किप किए हुए पूरा जरूर देखें। तो हमारा सबसे पहला स्टेप है एक्यूमुलेशन यानी जोड़ना। अब इस निफ्टी बीस etf trading strategy में क्या जोड़ना है आपको, उसके लिए यहां बताए गए नियमों पर ध्यान देना होगा। तो निफ्टी बीस के बारे में तो सभी जानते ही होंगे, जो है निप्पॉन इंडिया ETF निफ्टी 50, यानी ये ऐसा एक्सचेंज ट्रेडेड फंड है जो निफ्टी 50 इंडेक्स में इन्वेस्ट करता है। तो इस strategy में हमें सीधा ही जाकर के निफ्टी 20 में इन्वेस्ट नहीं करना है, पर सही समय का वेट करना है। अब आप पूछेंगे कि वो सही समय कब आएगा, तो उसके लिए आपको ये वीडियो पूरा देखना होगा। अब यहाँ पर एक प्रश्न आता है कि सही समय का वेट करना है, तब हमारे पैसे का क्या होगा? क्या उस पैसे को हम कहीं पर इन्वेस्ट कर दें? जी हाँ, आपको अपने पैसे को इन्वेस्ट ही करना है, पर कहीं भी नहीं, बल्कि एक दूसरे ETF में जिसका नाम है लिक्विड केस, यानी जीरोधा का one day rate liquid ETF। देखिए, अगर आप अभी तक जीरोधा के इस फेमस और भारत के पहले लिक्विड ग्रोथ ETF के बारे में नहीं जानते हैं तो उसके लिए देखें हमारा डिटेल्ड वीडियो, लिंक डिस्क्रिप्शन में है। अब यहाँ पर आपके ढेरों सवाल होंगे कि भाई लिक्विड केस में ही क्यों, लिक्विड 20 में क्यों नहीं, या फिर मैं अपने पैसे को किसी और म्यूचुअल फंड या फिर सेविंग अकाउंट या कोई अन्य ETF में ना रखूं तो फिर कैसा रहे। तो इस बारे में भी आगे बात करेंगे, पर यहाँ पर यह समझें कि मान लें आपको अगर हर महीने दस हजार रुपए की एसआईपी निफ्टी 20 में करनी थी या कोई लमसम ही करना था, तो उसे ना करके उस पैसे को एसआईपी या फिर लमसम में ही लिक्विड केस में इन्वेस्ट करें। फिर सही मौका मिलने पर उसे लिक्विड केस से निफ्टी 20 में स्विच करें। कैसे, इसके बारे में भी हम आगे बात करेंगे, पर उससे पहले आइए समझते हैं कि अपने फंड को टेम्पररीली पार करने के लिए हमने लिक्विड केस को ही क्यों चुना है। सबसे पहले तो ये समझ लें कि लिक्विड फंड्स या फिर ETF का रिस्क सबसे कम होता है, क्योंकि जो भी गवर्नमेंट सिक्योरिटीज में ये इन्वेस्ट करते हैं उनकी मैच्योरिटी केवल एक दिन की ही होती है, इसलिए इन पर इंटरेस्ट रेट्स का कोई अधिक असर नहीं पड़ता और मार्केट के उतार चढ़ाव का तो वैसे ही असर नहीं पड़ता। दूसरा, हमारे पास में लिक्विड 20 भी है, पर उसकी फिलॉसफी थोड़ी सी अलग है लिक्विड केस ETF से, क्योंकि लिक्विड केस का कैश मैनेजमेंट बेहतर है और वह ग्रोथ ओरिएंटेड है। वहीं पर लिक्विड 20 में डिविडेंड डिक्लेरेशन से प्रॉफिट जनरेट होते हैं, इसलिए हमने यहाँ पर ग्रोथ ओरिएंटेड लिक्विड ETF को रखा है, जो हमें मार्केट की वॉलेटिलिटी से भी बचा सके। अब लिक्विड ईटीएफ का फायदा यह है कि मान लें आप कोई स्टॉक या फिर ईटीएफ बेचते हैं, तब आपका पैसा दो से तीन दिनों में सेविंग अकाउंट में आता है। तो अगर आप तुरंत ही कोई स्टॉक या ईटीएफ बेच करके अगर लिक्विड ईटीएफ जैसे लिक्विड केस खरीद लेंगे, तब सेम डे से ही आपको रिटर्न मिलने लगेगा जो तीन दिन के बाद सेविंग अकाउंट में मिलता। यानी लिक्विड ईटीएफ की मदद से आप इक्विटी और कैश में बड़ी ही आसानी से ट्रांजिशन कर सकते हैं और वह भी बिना रिटर्न गवाए। अब देखिए, मान लें आपने अपना पैसा जो आप निफ्टी बीस के लिए जोड़ रहे हैं वो किसी इक्विटी ईटीएफ में या फिर म्यूचुअल फंड में इन्वेस्ट कर दिए, तब जब मार्केट डाउन होगा तब ये ईटीएफ या म्यूचुअल फंड भी तो डाउन रहेंगे और आपको तुरंत पैसा भी नहीं मिलेगा इन्वेस्ट करने के लिए। इसलिए अगर आपका पैसा लिक्विड केस में है तब जरूरत पड़ने पर आप उसे तुरंत ही बेच करके निफ्टी बीस में स्विच हो सकते हैं। अब कुछ लोग कहेंगे कि लिक्विड ईटीएफ में तो रिटर्न ही नहीं मिलता। सही है, नहीं मिलता, पर आपको कहाँ लिक्विड केस में लॉन्ग टर्म इन्वेस्ट करना है, आपको बस कुछ समय के लिए ही स्ट्रेटेजिक इन्वेस्टमेंट करना है। वैसे भी अगर आप सेविंग अकाउंट का रिटर्न देखें तब उसमें सालाना 2.75 से 3% तक का रिटर्न मिलता है, यानी महीने का करीब करीब 0.25%। पर अगर आप लिक्विड ईटीएफ को ले लें तब इनमें 6 टू 6.5 तक के रिटर्न्स सालाना मिल जाते हैं, यानी सेविंग से डबल। तो ये ठीक ही है ना। अब एक बात और, मैंने आपको बताया था कि मोस्ट फेमस लिक्विड बीस ईटीएफ में भी लगभग सेम ही रिटर्न होते हैं, पर चूंकि वो डिविडेंड डिक्लेयर करके रिटर्न्स जनरेट करता है इसीलिए वह अधिक टैक्स एफिशिएंट नहीं होता, जबकि आपका टैक्स लिक्विड केस में जब ही लगेगा जब आप फाइनल अपनी यूनिट्स को बेचोगे। और तो और आप देखिए कि लिक्विड बीस का एक्सपेंस रेशियो है 0.69% और वहीं पर लिक्विड केस का है 0.26%। साथ ही साथ लिक्विड केस का वॉल्यूम भी काफी बढ़िया है, तकरीबन 50 से 60 लाख के आसपास। तो कुल मिलाकर के आपको फर्स्ट स्टेप यानी अकुमुलेशन फेज में अपना पैसा लिक्विड केस में रखना है और सही समय का वेट करना है। अब आता है सबसे जरूरी स्टेप जो है implementation of nifty bees trading strategy, जहां पर आप इस strategy को एग्जीक्यूट करने वाले हैं। अब यहाँ पर एक एक बात को ध्यान से सुनें और हो सके तो कहीं पर नोट भी करते जाएं। तो सबसे पहले आपको अपने चार्टिंग सॉफ्टवेयर में जाना है और निफ्टी बीस का चार्ट लगा लेना है। देखिए ये कुछ ऐसा दिखेगा। अब सबसे पहले आपको ये जो डेली चार्ट है ना उसे बदल करके मंथली कर लेना है। ध्यान दें मंथली। अब आप जैसे ही इसे बदलेंगे तब निफ्टी बीस का मंथली चार्ट कुछ ऐसा दिखेगा। अब लगाना है आपको कुछ इंडिकेटर्स। तो सबसे पहले आपको यहाँ पर इंडिकेटर पर टाइप करना है EMA यानी एक्सपोनेंशियल मूविंग एवरेज और उस पर दो बार क्लिक करना है क्योंकि हम लोग यहाँ पर दो मूविंग एवरेज का इस्तेमाल करने वाले हैं। अब आपको मूविंग एवरेज के सेटिंग बटन पर क्लिक करके लेंथ को लेना है 20 दिन का और सोर्स में करना है हाई लो बाई टू यानी एच एल टू, समझे। तो पहला EMA हुआ 20 का और सोर्स हुआ एच एल टू। फिर अगले EMA सेटिंग पर क्लिक करें और लेंथ रखें 50 की, पर यहाँ पर सोर्स होगा High low close by three यानी एच एल सी थ्री। तो आपको ये इंडिकेटर लगाने के बाद में निफ्टी बीस का चार्ट कुछ ऐसा दिखेगा। चलिए इस चार्ट को अब फुल स्क्रीन पर देखते हैं। अब आप इस निफ्टी बीस के मंथली चार्ट को 2002 से यहाँ पर देख सकते हैं। तो आपने यहाँ पर क्या ऑब्जर्व किया? सबसे पहले कि ये लगातार ऊपर की ओर ही जाता जा रहा है, यानी अगर किसी ने यहाँ पर 2002 से इन्वेस्ट किया तब उसका पैसा लगातार ग्रो ही हो रहा है। देखिए निफ्टी 50 भारत की टॉप 50 कंपनियां हैं और ये ऊपर ही जाएंगी। साथ ही साथ आपका इन्वेस्टमेंट किसी एक स्टॉक में नहीं है बल्कि 50 टॉप स्टॉक्स के बास्केट में है। मान लें अगर कोई कंपनी का स्टॉक जीरो भी हो गया, जो कि नहीं हो सकता, पर मान लें तो भी आपका ईटीएफ जीरो नहीं होगा और अगले ही समय उसमें कोई नया स्टॉक शामिल कर लिया जाएगा। तभी आप यहाँ पर निफ्टी बीस का लॉन्ग टर्म परफॉर्मेंस देखिए, शानदार ऊपर की ओर ही जाते हुए। देखिए अगर हम लॉन्ग टर्म परफॉर्मेंस की बात करें तब डेटा ये सजेस्ट करता है कि निफ्टी 50 ने लॉन्ग टर्म में 15-16% के सीएजीआर रिटर्न्स दिए हैं। तो यहाँ पर हम लोग जो ट्रेडिंग strategy डिस्कस करने वाले हैं वह एक एक्टिव ट्रेडिंग strategy होगी, जहां पर आपको 15% से 3-4% और अधिक रिटर्न्स ही मिलेंगे। बाकी जो रिटर्न्स आपको लिक्विड केस में मिला है वो तो एडिशनल ही रहेगा। अगर आप इस निफ्टी बीस के लॉन्ग टर्म चार्ट को एनालाइज करेंगे तो आप देखेंगे कि यहाँ दो बहुत बड़े क्रैश आए हैं, एक तो ये 2008 वाला और दूसरा ये कोविड वाला। पर इन सब के बावजूद निफ्टी 50 फिर से उठ खड़ा होता है और अभी देखिए ये कहां से कहां पहुंच गया। एक बात और देखिए, आप यहां पर 2002 से 2009 तक का वॉल्यूम देखें, उसके बाद 2009 से लेकर के 2020 तक का वॉल्यूम देखें, फिर 2020 से लेकर के अब तक का वॉल्यूम देखें। आप समझ रहे होंगे कि हर एक बड़े क्रैश के बाद से निफ्टी 20 का ट्रेडिंग वॉल्यूम लगातार बढ़ ही रहा है और अधिक से अधिक लोग इसमें इन्वेस्ट कर रहे हैं। अब इस निफ्टी बीस ट्रेडिंग strategy को समझने के लिए हमने यहाँ पर लगभग 10 साल का चार्ट ले लिया है मंथली का। अब इस पॉइंट पर आपको सब कुछ साफ-साफ दिख रहा होगा। अब यहाँ से आप एक एक चीज को ध्यान से सुनिए। इस Candlestick Chart में ऊपर नीली वाली लाइन है 20 EMA की और नीचे मैरून वाली लाइन है 50 EMA की। क्लियर? अब आपने अब तक जो भी पैसा अकुमुलेट करके रखा था लिक्विड केस में, उसका 75% अमाउंट आपको निफ्टी 20 में तब डालना है जब ये 20 EMA को टच करे। अब इस चार्ट को देखिए, ये जून 2014 में दो बार टच हुआ, फिर ये जुलाई 2015 के आसपास में भी देखें। अब एक बात यहाँ पर और नोट करें, यहाँ जैसे आप देखिए कि जुलाई 2015 से लेकर के मार्च 2016 तक, यानी तकरीबन 8 से 9 महीने निफ्टी 20, 20 और 50 EMA को भी टच किया। तो यहाँ पर आपको करना क्या है कि मान लें ये जुलाई 2015 में आपने अपने कुल एक्यूमुलेशन का 75% निफ्टी 20 में लगाया और अगले महीने फिर से अपना अमाउंट लिक्विड केस में न डाल करके आपको निफ्टी 20 में सीधा डालना है, क्योंकि ये अभी भी 20 EMA पर ही ट्रेड कर रहा है, समझे। और यहाँ पर एक बात गौर करने वाली है कि आपने अपने कुल अमाउंट का 75% ही लगाया था, तो बाकी का 25% आप लगाएंगे जब ये निफ्टी 20 यहाँ पर 50 EMA को टच करेगा। अब इसका मतलब हुआ कि आप बिल्कुल लो पॉइंट्स पर इन्वेस्ट कर रहे हैं और जैसे ही ये निफ्टी 20 20 EMA से ऊपर ट्रेड करने लगेगा तब आप फिर से हर महीने एक्युमुलेशन फेज में चले जाएंगे और अपना पैसा लिक्विड केस में इन्वेस्ट करेंगे। अब इस strategy का फायदा यह है कि ठीक है, आपको कभी-कभी 6 से 8 महीने से लेकर के 1 साल तक भी वेट करना होगा, पर जब भी आपको मौका मिलेगा तब आप एक बड़ा अमाउंट निफ्टी 20 में इन्वेस्ट कर पाएंगे और बड़े एलोकेशन के कारण आपका रिटर्न भी बड़ा बनेगा और वह भी काफी सेफ। अब चलिए आगे देखते हैं और यहाँ पर आप और मौके भी देख सकते हैं, जैसे ये जनवरी 2017, फिर 2018 में दो बार, फिर 2019, फिर कोविड का बड़ा क्रैश, फिर इसी तरह से आप आगे भी देख सकते हैं। पर अभी बाजार काफी ऊपर आ गया है, इसका मतलब आगे जब भी करेक्शन आएगा तब आपके पास में बड़ा अमाउंट होना चाहिए निफ्टी 20 में इन्वेस्ट करने के लिए। तो इस NIFTY BEES trading strategy की मदद से आप निफ्टी 20 के एवरेज 15 से 16% सीएजीआर से 3 से 4% अधिक रिटर्न्स बना सकते हैं। पर हाँ, इसके लिए आपको थोड़ा पेशेंस रखना होगा और सही समय का वेट करना होगा। अब या तो आप इसी strategy का यूज करके अपना पैसा लॉन्ग टर्म में ग्रो होने दीजिए अधिक रिटर्न्स के साथ में, या फिर आप एक काम कर सकते हैं जिससे आपको मंथली रिटर्न्स मिलने लगेंगे। तो यहां पर आता है हमारा फाइनल इनकम जनरेशन फेज। जब भी आपको लगे कि आपके पास में ठीक-ठाक पैसा जमा हो गया है, तब आप हर महीने इसमें से कुल अमाउंट का 1.5% विड्रॉ कर सकते हैं। अब आप पूछेंगे कि ये 1.5% कहां से आया? देखिए, आमतौर पर हम लोग इस निफ्टी ट्रेडिंग strategy में 18% का सीएजीआर मान के चल रहे हैं, हालांकि आपको इससे थोड़ा अधिक रिटर्न्स मिलेगा। तो आपने क्या किया कि सालाना 18% को हर महीने लेना शुरू किया 1.5% के रेट से। तो इस हिसाब से आपका पैसा कभी खत्म नहीं होगा और आप लगातार विड्रॉ भी करते जाएंगे। वैसे अगर आप चाहें तब विड्रॉ भी ना करें और पैसे को पूरा ही ग्रो होने दें, जिससे लॉन्ग टर्म में आपको बढ़िया और बड़ा रिटर्न्स मिलेगा। अब इस NIFTY BEES trading strategy को आपको किस प्रकार से यूज करना है ये आपकी मर्जी है। तो इस strategy को ध्यान से समझने के बाद में आप इसे इंप्लीमेंट करके देख सकते हैं कि ये कैसा परफॉर्म कर रहा है। वैसे अगर आप ETF ट्रेड करके डेली इनकम कमाना चाहते हैं तब उसके लिए भी एक बेस्ट ट्रेडिंग strategy है जिसके बारे में आप जान सकते हैं यहां से।